डीआरडीओ ने एक वैक्सीन अप्रूव किया, सॉरी, एक आ, एक उसमें काफ़ी अच्छा एक डेवलपमेंट आया है। उसने एक ड्रग डेवलप किया है, वो है टू डी जी। और इस टू डी जी का कोविड नाइन्टीन के केस में काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखा जा रहा है, रिजल्ट देखा जा रहा है, राइट। तो अब ये टू जी क्या है, कैसे क्या है, थोड़ा हम डिटेल में देखते हैं। एक्चुअली ये टू डी जी जो है, इसे हम कहते हैं टू डी ऑक्सी डी ग्लूकोज। ये टू डी ऑक्सी डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर कैसे होता है ये आप देख लो। जैसे ये है ग्लूकोज आपका, राइट, ग्लूकोज मॉलिक्यूल है। ग्लूकोज मॉलिक्यूल में आप पता है सिक्स कार्बन होते हैं, ये फर्स्ट कार्बन है, राइट, ये सेकंड कार्बन है, ये थर्ड कार्बन है, ये वाला थर्ड कार्बन, फिर ये वाला फोर्थ कार्बन है, फिर ये वाला फिफ्थ कार्बन है और ये सिक्स्थ कार्बन है, सी एच टू एच। ये तो ग्लूकोज मॉलिक्यूल है। मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ first carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon, fifth carbon, sixth carbon. Two deoxy D glucose कैसे होता है कि ये जो आपका सेकेंड कार्बन है ना, सेकेंड कार्बन का ओ एच ग्रुप रिमूव कर देते हैं। सेकेंड कार्बन का ओ एच ग्रुप रिमूव करने के बाद से जो मॉलिक्यूल अब ये बनता है, ये मॉलिक्यूल है two deoxy D glucose. Actually two deoxy D glucose का ऑलरेडी यूज किया जा रहा था कैंसर के ट्रीटमेंट में। देखो जो आप कैंसर सेल्स होती है ना, कैंसर सेल ग्लूकोज बहुत ज़्यादा कंज्यूम करती हैं। इनका जो ग्लूकोज कंजम्पशन कैंसर सेल्स का होता है बहुत ज़्यादा होता है। ओके, ग्लूकोज कंजम्पशन हाई होता है। अब ये अगर पेशेंट ने, जो भी पेशेंट है उसने टू डी जी को ओरली लिया तो ये टू डी जी ब्लड में जाएगा और ब्लड से कैंसर सेल्स उस टू डी जी को एब्जॉर्ब करेंगी। अब ग्लूकोज एब्जॉर्ब होगा तो एनर्जी मिलेगा, लेकिन ये टू डी जी एब्जॉर्ब होगा तो क्या मिलेगा? कुछ नहीं, एनर्जी नहीं मिलेगा, राइट। तो कैंसर सेल फूड के बिना डिप्राइव होके उनका डेथ हो जाएगा। समझ रहे हो आप? अब क्या है कि इसका इफेक्ट, हमारे टू डी जी का इफेक्ट कैसे होता है ये हम देखते हैं कोविड नाइन्टीन के केस में। जैसे आप समझ लो एक लंग सेल है, राइट, और इस लंग सेल के अंदर कोविड नाइन्टीन का वायरस ये एंटर कर चुका है, राइट।
अब क्या है, यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंजाइम होता है protease, protease enzyme. Two D G जो है जब ओरली पेशेंट वो लेगा वाटर में मिक्स करके, टू डी जी जब ब्लड में जाएगा तो ये जो सेल वायरस से इन्फेक्टेड है वो भी इसे एब्जॉर्ब करेगा टू डी जी को, राइट। और ये टू डी जी प्रोटीएज के एक प्रोलीन अमाइनो एसिड से हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है और हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने के बाद से वायरल ग्रोथ को स्टॉप कर देता है, वायरल ग्रोथ जो है वो रुक जाता है, वायरल ग्रोथ रुक जाएगा, राइट। तो फेज सेकंड ट्रायल तक तो काफ़ी एक्साइटिंग रिजल्ट देखा गया है। गवर्नमेंट ने इमरजेंसी अप्रूवल भी दे दिया है। बाकी देखते हैं मार्केट में आके ये कहाँ तक हमारे रेमडेसिविर को रिप्लेस करता है, ठीक है। बाकी देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।